माननीय मंत्रीजी, श्री थावर्चन गेहलोच, समाजिक न्याय और अधिकारता मंत्राले भारे सरकार, हमारे सच्चिव महोदेया, जॉइन्ट सेकेटरीज, CMD, एरपोर्ट अथोर्टी अफ इंडिया, डॉक्टर अरुन नकरवाल, डॉक्टर रोहित मलोत्रा, डॉक्टर केके हांडा, आप सभी और पत्रगार गन, एक बहुत ही अच्छे प्रोग्राम के लिए जहां पर एक समाज में एक जो बात बैठी रहती है, कि जो बहरा है, वो गुंगा भी होगा, इस समाजिक मित को ये कॉक्लिर इंप्लांट तोड़ देता है, कि जो जनम से बहरा होगा, कॉक्लिर इंप्लांट के बाद सुनने की शक्ती प्रदान पाएगा, और घर में और स्पीश थरेपी के माध्यम से वो बोलेगा भी, सक्सेस्फुल हुआ, जिसमें से आज पांच बच्चे यहां पर आए है, सर्क हम बताना चाहेंगे कि इन 15 बच्चों में एक बच्चा वारानसी का है, दो बच्चे हमारे दिल्ली के हैं, पांच बच्चे कानपूर में हैं, जिनका यह ओप्रेशन हुआ, और एक मुंबई में, और बहुत बहुत धन्यवाद एरपोर्ट अथर्टी आफ इंडिया का, कि हमें 100 बच्चों और का एलिमकों के साथ मिलके, जो दाइत्व मिला है, उसको भी हम आशा करते हैं, कि 31st मार्च के अंदर इन 100 बच्चों का भी ऑपरेशन हम कम्टीट करा देंगे, हमारे मंत्री जी समय समय पर हमें मार्ग दरशन देते हैं, और हमेशा इस प्रोग्राम के बच्चों के साथ मुलाकात करते हैं, चाहे वो बॉंबे में आएं, चाहे दिली के विज्ञान भोवन में आएं, चाहे मद्य पुदेश में जाएं, और पेरेंट्स का भी एक मनोवल बहुत बढ़ता है, मैं सर पेरेंट्स से सवेरे बता रहा था, कि एक घंटे की थेरपी तो इंस्चूट में होगी, लेकिन घर में भी आपको बहुत बोलना है, और बच्चों को इस तरह से बोलना है, कि बच्चे जल्दी से जल्दी सीखें, और नॉर्मल स्कूल में जाएं, और एक कॉंटिबूटिव सिटिजन बनें, मैं आशा करता हूँ, आप सब पेरेंट जानिये, कि इन बच्चों की कॉक्लर इंप्लांट सरजरी और सरजरी का कॉस्ट, थेरपी का कॉस्ट, एरपोर्ट अथॉर्टी ऑफ इंडिया बहन कर रहा है, और ये बच्चा जब बड़ा हो जाए, तो शायद हम लोग और बुड और ये असेट मुझे बहुत आशा है, कि वो सबसे बेस्ट इंप्लाई के रूप में आएंगे, चाहे वो दूसरे भी हो, और आशा करते हैं, कि एरपोर्ट अथॉर्टी ऑफ इंडिया इससे और आगे बढ़े, और हमारे पास काफी लंबी लिस्ट है, जैसे कि आपको प् करते हैं, हम पेरेंट्स को आवान करते हैं, कि आप इस प्रोग्राम के साथ जुड़े, हमारे सारे सर्जन्स, जो 172 हॉस्पिटल में है अक्रोस इंडिया, वो लोग जुड़े, हर लोग जुड़े, मीडिया जुड़े, कि इस प्रोग्राम को सत्य करें, और जो नीचे उनका एक बहुत मजबूत बुनियाद बना दें, कि वो आगे चलके बहुत बढ़ा बने, मैं इसी के साथ एक बार मंत्री जी का, हमारी सच्चिव मैडम का, जॉइन सच्चिव का, सबको, और एरपोर्ट अथर्टी, अलिमको, CMD अलिमको का, पस्नल धन्यवाद करता हूँ और हमारे इंस्चिट के सभी करमचारी जो लगातार इस प्रोग्राम में लगे हैं, उनका भी धन्यवाद करता हूँ, और आशा करता हूँ कि हम इसको और आगे बढ़ाएं, धन्यवाद